हेलो मॉमीज़, मैं Pinky स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pregnancy Help में। My dear mommies, आप सभी को प्यार भरा नमस्कार, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। My dear mommies, आज मैं आज आपको बताने वाली हूँ PID के बारे में। PID एक ऐसी डिजीज़ होती है जो कि केवल जो फीमेल है उन्हीं में ही ये पाई जाती है, ठीक है। तो जो मेरी एक सब्सक्राइबर हैं जो कि मेरी वीडियोस देखती हैं, उन्होंने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा था कि मैम अब मैं प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हूँ, मैं कंसीव नहीं कर पा रही हूँ और मुझे PID की प्रॉब्लम है, तो क्या ये रीज़न हो सकता है कि मेरे कंसीव ना करने का कारण PID है? अब आप पूछेंगे कि what is the PID, PID क्या है? मोस्टली ये चीज़ है ना हम लोगों में होती है और ये बीमारी हम अपने आप में इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। हम नॉर्मली सोचते हैं कि हमें पीरियड होते हैं तो हमें दर्द होता है, स्वेलिंग आ जाती है, कुछ खाने का मन नहीं करता, उल्टी दस्त भी हो जाती हैं, फीवर भी आ जाता है। तो जब हमें ये सारे जो सिम्टम्स होते हैं पीरियड के, जब जब हम पीरियड होते हैं तब होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं देखिए हर लेडीज़ में पीरियड होती है, लेकिन सिचुएशन अलग-अलग होती है। किसी को जो पीरियड आते हैं वो नॉर्मली आ जाते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और थ्री एंड फोर डेज़ में they will be okay. But कुछ लेडीज़ में ऐसा होता है कि ये बहुत ज़्यादा जो, जो टाइम होता है तीन चार दिन का, बहुत ज़्यादा सिवियर होता है। इसमें तरह तरह की डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम उनको फेस करनी होती है, ठीक है। तो वही चीज़ मैं बताऊंगी कि PID का आ, हमारे जेनिटल पार्ट से क्या रिलेशन है, पीरियड के ड्यूरेशन में क्या प्रॉब्लम होती है और PID actual में क्या है और उससे हमें कंसीव करने में या प्रेग्नेंट होने में क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकती है और इसको हम किस तरीके से क्योर कर सकते हैं, क्या ये ऐसी डिजीज़ है जो कि सही नहीं हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें ही मैं आपको आगे वीडियो में क्लियर करती जाऊंगी। तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसको आप कंटिन्यू देखिएगा, बीच पे स्किप मत कर दीजिएगा। पहले तो आप समझिए कि ये होता क्या है। तो डियर, PID का मतलब होता है pelvic inflammatory disease. जो हमारा पेल्विक एरिया है, जहाँ पर कि जो हमारे यूटेरस, यूटेरस होता है, तो वहाँ पर क्या होता है कि वो स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। स्वेलिंग रहती है वहाँ पर और स्वेलिंग की वजह से बहुत सारी ऐसी प्रॉब्लम आ जाती हैं जिनकी वजह से हम हेल्दी फील नहीं करते, हमारे पीरियड रेगुलर नहीं रहते और बहुत सारी ऐसी दिक्कतें रहती हैं जो कि हमें फेस करनी पड़ती हैं पीरियड के ड्यूरेशन में। तो ये जो pelvic inflammatory disease है, जो हमारे जेनिटल पार्ट्स हैं, जो हमारे प्रजनन अंग हैं, उनके ऊपर की साइड में वहाँ पर स्वेलिंग बनी रहती है और कभी वहाँ पर संक्रमण हो जाता है, ठीक है। तो उस संक्रमण के कारण क्या होता है, जो बैक्टीरिया होते हैं, हालांकि हमारे जो वेजाइना एरिया में बैक्टीरिया पाए जाते हैं, कुछ हेल्दी होते हैं, कुछ अच्छे नहीं होते, कुछ अच्छे भी होते हैं। जो अच्छे होते हैं वो हमारे हमें प्रोटेक्ट करते हैं, जो अच्छे नहीं होते वो कहीं ना कहीं हमें क्या करते हैं, वहाँ पर संक्रमण फैलाते हैं। तो उसके कारण क्या होता है कि उस एरिया में क्या होती है, स्वेलिंग आ जाती है और स्वेलिंग इतनी भयानक होती है कि अगर आप कि मतलब शादी वगैरह हो चुकी है तो आपको कंसीव करने में वहाँ बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है, आप कंसीव नहीं कर पाते हो। अगर आप कर भी लेते हो तो वो आपकी प्रेगनेंसी आगे एडवांस नहीं हो पाती, सक्सेसफुल नहीं हो पाती, ठीक है। तो जो हमारे जेनाइटल पार्ट है उनमें स्वेलिंग बनी रहती है, ये होता है संक्रमण के कारण, ठीक है, जो कि कुछ जो बैक्टीरिया होते हैं, अनहेल्दी बैक्टीरिया होते हैं, वो वहाँ पर वो संक्रमण कर देते हैं, ठीक है। अब जैसे आप कैसे इसको रिकग्नाइज्ड करोगे कि आपके बॉडी में वो है, बहुत ही कम उम्र में, जैसे बीस से पच्चीस उम्र, पच्चीस की उम्र में ये होता है, ठीक है, और जो लड़कियां होती हैं उनमें मोस्टली ये पाया जाता है, और बाद में ये धीरे धीरे अगर आप इसे क्योर नहीं करते तो ये बढ़ता जाता है, ठीक है। तो इसमें होता क्या है कि जैसे आपको पीरियड आ रहे हैं तो आपको हैवी फ्लो होगा, ठीक है, आपको दर्द बना रहेगा, आपको उल्टी दस्त आएंगे, आपको कुछ खाने में मन नहीं करेगा, और जो भी आपका अंदर से जो भी निकल रहा है, रक्त स्राव हो रहा है, वो पीले या कुछ हरे रंग का या कुछ डिफरेंट डिफरेंट कलर का वो निकलेगा। आपके उस एरिया में बहुत ज़्यादा दर्द होगा, आप कुछ भी काम कंफर्टेबली नहीं कर पाएंगे, बहुत ज़्यादा आपको ऐसा लगेगा कि आप अपने आप में बीमार फील करोगे या बहुत ज़्यादा आपको हैवी फ्लो होगा। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं PID में, ठीक है। अब हम क्या सोचते हैं, अरे ये तो हर लेडीज़ में अलग-अलग होता है, अगर मुझे ये हो रहा है तो ये पीरियड के टाइम ही हो रहा है, मीन्स हम यही सोच के रह जाते हैं। लेकिन ये वाकई में एक डिजीज़ होती है जो कि हमारे उस एरिया में स्वेलिंग करती है, इन्फेक्ट करती है उस एरिया को, और आगे चल के जब हमारे हम जब हमारी मैरिड लाइफ चल रही होती है तो उसमें हमें ये प्रॉब्लम क्रिएट करती है, क्योंकि हम कंसीव करने में सक्सेसफुल नहीं हो पाते, क्योंकि वहाँ पे स्वेलिंग है, संक्रमण आपको ऑलरेडी वहाँ फैला हुआ है। जब आपको पीरियड आते हैं तो वो अच्छे तरीके से नहीं आते, बहुत हैवी फ्लो होने लगता है, पेट में दर्द होता है, अपने आप को आप अनहेल्दी फील करते कि क्या हो रहा है। तो यह ये सारी चीज़ें हमारे उस टाइम चल रही होती हैं। तो इसी फॉर्म को मैंने बहुत इजी वे में आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि यही चीज़ होती है PID, जिसको कि हम इग्नोर कर देते हैं, जिसको कि हम समझते नहीं हैं, हम यही सोचते हैं तो ये पीरियड टाइम में निकल जाएगा, बट ये हमें प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से हम आगे कंसीव नहीं कर पाते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न होता है कि जैसे आपकी शादी हो गई और शादी होने के बाद भी आप उस चीज़ को सक्सेसफुली नहीं आगे कंटिन्यू कर पा रहे, क्योंकि ये प्रॉब्लम आपको है। तो इसके लिए हम आ, क्या उपयोग कर सकते हैं, क्या ऐसे इलाज हैं? तो बहुत सिंपल से इलाज हैं, ऐसा नहीं है कि ये क्योर नहीं हो सकती, ये क्योर हो सकती है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ आपको जब भी पीरियड होते हैं तो आपका जो भी निकलता है ब्लड वगैरह वो बहुत ज़्यादा बदबूदार होता है, कलरफुल होता है, पीले येलो या फिर नीले कलर का, या वो बहुत ज़्यादा डार्क कलर का ऐसा होता है, ठीक है, या फिर उस एरिया में आपको स्वेलिंग महसूस हो रही है, भारीपन महसूस हो रहा है, आपका जी मचला रहा है, उल्टी दस्त जैसा कुछ हो रहा है, फिर फीवर जैसा आप महसूस कर रहे हैं, तो ये आपको हो सकता है। आप इसके लिए क्या करेंगे, एक बार आपको अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करना पड़ेगा, जो कि स्पेशलिस्ट होते हैं, अच्छे डॉक्टर होती हैं। किसी पर भी मत जाइएगा, जो कि अच्छे स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं आप उनके पास जाइए, ठीक है। तो उससे आपको ये पहले कंफर्म हो जाएगा कि हाँ आपको PID की प्रॉब्लम है, ठीक है। फिर जो भी डॉक्टर आपको एंटीबायोटिक या ट्रीटमेंट कराते हो उसे आप कंप्लीट कर लीजिए तो ये ठीक हो जाता है। इसके लिए जो डॉक्टर होते हैं एक कोर्स करते हैं, एक ट्रीटमेंट चालू करेंगे जिससे कि आपका ये समय पर ठीक हो जाएगा। लेकिन समय से आपको पता होना भी बहुत ज़रूरी है कि आपको वो प्रॉब्लम है या नहीं। जब आपको ये प्रॉब्लम होती है तो उसका आप कंप्लीट ट्रीटमेंट लेंगे तो ये सही हो जाता है। ऐसा नहीं है ये क्योर नहीं हो सकता, ये बिल्कुल डेफिनेटली क्योर हो सकता है, लेकिन इसके आपको पहले जांच करानी पड़ेगी। अगर आपको कन्फर्मली है ये तो फिर आप इसका ट्रीटमेंट कंप्लीट करिए, ये ठीक हो जाता है, ठीक है। अब जब ये ड्यूरेशन चल रहा होता है, जब ये टाइम चल रहा होता है, आपको ये प्रॉब्लम होती है, तो आप खुद से क्या कर सकते हैं। देखिए, सबसे पहले अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो आप उस टाइम बेड रेस्ट करिए। जितना बेड रेस्ट करोगे आपको आराम मिलेगा। हीटिंग पैड से आप सिकाई करिए, अपने जो भी एरिया है वहाँ पर आप पेट की सिकाई करिए, कमर की सिकाई करिए, तो आपको बहुत रिलैक्स मिलेगा। आजकल मार्केट में बहुत सारे चीज़ें चल रही हैं, जैसे हम पीरियड टाइम हम जिनको यूज़ करते हैं, टैम्पोन है, डॉच है, तो इन सब चीज़ों को अवॉइड करिए, बिल्कुल मत यूज़ करिए। जितना हो सकता है आप क्लीनलीनेस यूज मतलब बरतेंगी, साफ़ सफाई जितना रखेंगे उतना ही आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि ये संक्रमण से होता है, बैक्टीरिया से होता है। तो जितनी आप साफ़ सफाई रखोगे उतना ही आपके लिए ये प्रॉफिट करेगा, आरामदायक रहेगा, ठीक है। गरम-गरम पानी पीजिए, हल्की फुल्की सी एक्सरसाइज कर सकती हैं आप इसमें, अदरवाइज़ आप जितना हो सकता है आप उसमें रेस्ट करिए, ठीक है। ये आप सारी चीज़ें कर सकते हैं। कुछ जो टैबलेट्स हैं जैसे एस्पिरिन है, एंटीबायोटिक्स है, अगर डॉक्टर आपको सजेस्ट करते हैं लेने के लिए तो आप वो ले सकती हैं, उनसे भी आपको आराम मिल जाएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा उस टाइम में, पीरियड टाइम में आपको सेक्सुअली नहीं होना अपने पार्टनर के साथ, ठीक है। तो वो चीज़ भी नहीं करनी और भी कुछ भी ऐसी हरकत नहीं करनी जिससे कि आपके जो भी जेनिटल पार्ट है उनमें स्वेलिंग आ जाए या फिर वहाँ पे आपको इन्फेक्शन फैल जाए, ठीक है। तो उस टाइम आपको अपने जो भी पार्टनर से सेपरेट रहना है, आपको इंटीमेट नहीं होना उनके साथ, अगर आप चाहती हैं आप ठीक हो जाए, क्योंकि उस कंडीशन में अगर आप ऐसा कुछ करती हैं तो ये आपके लिए और दिक्कत पैदा कर देगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है जिससे आगे चल के आगे चल के कि फ्यूचर में ऑल टाइम ये जो छोटी मोटी चीज़ें जैसे गर्म पानी पीना, आराम करना, हीटिंग पैड से सिकाई करना, जितना हो सकता है लिक्विड लें। जितना आप लिक्विड लेंगे, पानी पिएंगे, उतना ही आपको रिलैक्स मिलेगा, वो गंदगी आपके अंदर से निकलेगी, वो जो स्वेलिंग है वो ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि PID का मतलब ही ये होता है pelvic inflammatory disease, यानी सूजन आ जाना उस एरिया में। तो आप हल्का गुनगुना पानी पियेंगे, सिकाई करेंगे तो वहाँ रिलैक्स मिलेगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो जो क्वेश्चन मुझसे ये पूछा था कि PID एक रीज़न है कि मैं कंसीव नहीं कर पा रही हूँ, तो ऑफकोर्स ये हो सकता है कि इस अवस्था में क्या होता है, जो हमारे ऊपर के जेनिटल पार्ट्स होते हैं, हमारे यूटेरस है, अंडाशय है, फिलोपियन ट्यूब है, तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ स्वेलिंग आ जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है, तो जिसकी वजह से हम कंसीव नहीं कर पाते हैं। और कभी-कभी अगर हम कंसीव कर भी लेते हैं तो वो एक्टोपिक प्रेगनेंसी हो जाती है, यानी जो यूटेरस में प्रेग्नेंट मतलब जो इम्प्लांटेशन यूटेरस में ना होकर फिलोपियन ट्यूब में हो जाता है, जो कि आगे चलकर सक्सेसफुल नहीं होता। तो इस तरह से बहुत सारी चीज़ें इसमें हो जाती हैं। तो I hope मैं इसमें आपको अच्छे से एक ईजी वे में समझा पाई हूँ कि PID क्या है और उसमें आप किस तरह से देखभाल कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि ये क्योर नहीं हो सकता, डेफिनेटली ये क्योर हो सकता है। आपको सही समय पर इसकी जांच करानी है। अगर इस तरह की सिम्टम्स आपको पीरियड टाइम में महसूस होते हैं तो आप इमीडिएटली डॉक्टर से जांच कराएं और इसका ट्रीटमेंट आप ले सकते हैं, ठीक हो सकता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। तो प्लीज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक शेयर करना ना भूलें। मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Take care, bye bye.